जय हिंद। आज हम लोग SSC GD का सेट नंबर 48 को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। टोटल जो एग्जाम हुआ था 69 शिफ्ट में ये एग्जाम हुआ था, यानी उनहत्तर शिफ्ट हुआ था। अब जिसमें हम लोग आपका 48 नंबर को डिस्कस कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन 2020 में निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने महिलाओं की कैटेगरी में एकल प्रतियोगिता जीती थी? तो ये थे आपके ईगा स्वियातेक, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंच ओपन 2020 में निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने महिलाओं की एकल प्रतियोगिता जीती थी? तो ये आपका ईगा स्वियातेक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कोई वस्तु अपनी विराम अवस्था या गतिमान अवस्था में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है, उनकी यह स्वाभाविक प्रवृत्ति क्या होती है? यह जड़त्व कहलाती है। यानी कोई भी चीज़ या तो रेस्ट में रहेगा या फिर आपका मोशन में रहेगा, और ये डिपेंड करता है किस पे? इनर्शिया पे, यानी जड़त्व पे। और इनर्शिया जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मास से। क्या नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिए यहाँ पे लोधी वंश की नींव निम्नलिखित में से किसके द्वारा रखी गई थी? तो आपका बहलोल लोधी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत लोग इसका इब्राहिम लोधी लगाते थे, ऐसा कुछ नहीं, वो आखिरी रूलर था। तो लोधी वंश की जो आपके निम्नलिखित में से किसके द्वारा रखी गई थी नींव? तो ये आपका बहलोल लोधी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्यसभा से संबंधित संवैधानिक प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? तो भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं। तो ठीक है, भारत के उपराष्ट्रपति क्या होते हैं? राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस रासायनिक तत्व का परमाणु क्रमांक जो होता है दस होता है? तो दस से सिंपल सा है कि दो और आठ, यानी आपका कोई ना कोई आपका क्या होगा, आपका यहाँ पे नोबल मेटल आएगा, क्योंकि सारे के सारे कंप्लीटली फील्ड है। तो आपका नियोन इसका करेक्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संविधान का सौवां संशोधन अधिनियम 2015 द्वारा भारत और किसके बीच में पड़ोसी देशों की सीमा को संशोधित किया गया था? तो ये जो था आपका बांग्लादेश के साथ आया था, और जो 2015 का जो एग्रीमेंट था आपका सौवां संविधान संशोधन करते हैं उसको, उसको हम लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट कहते हैं, किसके साथ? बांग्लादेश के साथ हुआ था ये। नेक्स्ट है, विडू विचुडो विचुडो जो नृत्य है उसका संबंध जो है कि किस राज्य से है? तो आपका गुजरात राज्य से है। तो विचुडो जो आपका नृत्य है वो आपका गुजरात राज्य से है। तो विचुडो जो आपका आपका गुजरात राज्य से है। नेक्स्ट है, अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से किसने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल के रूप में शपथ ली थी? तब मनोज सिन्हा इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से किसने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल, तो मनोज सिन्हा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1925 में घटित हुआ निम्नलिखित में से कौन सा षड्यंत्र ट्रेन डकैती से संबंधित है? आपका काकोरी षड्यंत्र षड्यंत्र जिसका ट्रेन हो जाएगा यहाँ पर जगह। 1925 में घटित हुआ निम्नलिखित में से कौन सा षड्यंत्र ट्रेन डकैती से संबंधित है? तो आपका काकोरी षड्यंत्र षड्यंत्र केस हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और ये है आपका कौन सी ट्रेन थी? आपका टेन डाउन ट्रेन थी कोई। नेक्स्ट है हमारा दीपा मलिक 2016 रियो पैरालंपिक में यहाँ पे जो ट्रेन ट्रेन का नाम था यहाँ पे एट डाउन ट्रेन थी, क्या कि एट डाउन ट्रेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है दीपा मलिक 2016 रियो पैरालंपिक्स में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला पैरा एथलीट हैं। ऑप्शन वन, वन हो जाएगा दीपा मलिक जो आपका 2016 में रियो पैरालंपिक में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला पैरा एथलीट हैं। नेक्स्ट है ओलंपिक चार्टर के मौलिक सिद्धांत किसके द्वारा लिखित दस्तावेज पर आधारित है? तो आपका पियरे डी कोबर्टिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ओलंपिक चार्टर के मौलिक सिद्धांत किसके द्वारा लिखित दस्तावेज पर आधारित था? तो आपका पियरे डी कोबर्टिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का मूल परिवार भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो आपका तमिलनाडु से है। तो अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का मूल परिवार जो है भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो तमिलनाडु इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which of the following statement correct, कौन सा इनमें से करेक्ट है वो पूछ रहा है। तो a frying pan is an example of opaque object. एक जो फ्राइंग पैन होता है वो आपका एक तरह का ओपेक ओपेक ऑब्जेक्ट की तरह काम करता है। ओपेक मतलब होता है जिसके तरफ से लाइट आर पार नहीं जा सकती है, ठीक है, तो जिसका छाया बनता हो उसको ओपेक मान के चलिएगा। नेक्स्ट है रचना दोआब जो है निम्नलिखित में से किन दो नदियों के बीच में स्थित है? तो र से रचना हो जाएगा और च, च से आपका चना से हो जाएगा चेनाब। तो रचना रावी और चेनाब इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो रचना दोआब जो आपका रावी और चेनाब से संबंधित है। नेक्स्ट है एनी जैदी जो है एनी एनी जैदी 2019-20 को के लिए नॉन डॉट्स नाइन डॉट्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो एनी जैदी को 2019-20 के लिए नाइन डॉट्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है वसंत विशु वसंत विषुव के अगले दिन यानी 22 मार्च से भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर वर्ष का कौन सा पहला महीना शुरू होता है? तो चैत्र जो होता है आपका पहला महीना आपका करेक्ट होता है। तो वसंत विषुव के अगले दिन यानी 22 मार्च से भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर वर्ष का कौन सा पहला महीना शुरू होता है? तो चैत्र इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अर्थव्यवस्था में गंभीर तनाव के समय इनमें से कौन सा अनुच्छेद सरकार को अपने राजकोषीय घाटे के लक्ष्य से 0.5 परसेंट पॉइंट तक विचलन करने की अनुमति देता है? तो ये हो जाएगा आपका राहतकारी अनुच्छेद, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राहतकारी अनुच्छेद। नेक्स्ट है भारत के प्राचीन इतिहास के संदर्भ में अशोक स्तंभ का संबंध निम्नलिखित में से किस स्थान से है? तो आपका सांची इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो भारत के प्राचीन इतिहास के संदर्भ में अशोक स्तंभ का संबंध निम्नलिखित में से किस स्थान से है? तो सांची इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सुभाष चंद्र बोस ब्रिटिश सरकार की नजरबंदी से किस वर्ष भाग निकले थे? तो 1941 में भाग निकले थे। सुभाष चंद्र बोस ब्रिटिश सरकार की नजरबंदी से किस वर्ष भाग निकले थे? तो 1941 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है द्वयाधिकार एक प्रकार का अल्पाधिकार है जिसमें किसी बाजार पर दो फर्मों का प्रभुत्व या अन्य नियंत्रण होता है। तो द्वय द्वय से ही आ जाएगा, द्वयाधिकार हो जाएगा आपका, दो दो फर्मों का प्रभुत्व होता है उसमें। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी टीम 2020 में आईपीएल का खिताब जीतकर पांच बार यह खिताब जीतने वाली पहली आईपीएल टीम बनी है? तो मुंबई इंडियंस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 2020 में आपकी मुंबई इंडियंस जीती है, 2021 का आपका चेन्नई सुपर किंग और 2022 का आपका गुजरात टाइटंस।
नेक्स्ट है, जब सरकार करों या करों करों को कम करती है और सरकारी व्यय को बढ़ाती है तो इस प्रकार की राजकोषीय नीति को क्या कहते हैं? तो इसको हम आपका एक्सपेंशनरी पॉलिसी फिस्कल पॉलिसी बताते हैं इसको, यानी विस्तारवादी राजकोषीय नीति इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब कोई सरकार जो है करों को कम करती है और सरकारी व्यय को बढ़ाती है तो इस प्रकार के क्या कहेंगे, तो इसको हम विस्तारवादी राजकोषीय नीति कहते हैं। एक्सपेंशन फिस्कल पॉलिसी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बाईस से तेईस हो गया आपका। भारतीयों के लिए स्वस्थ और फिट जीवन शैली का मार्ग प्रशस्त करने के लिए फिटनेस गतिविधियों और खेलों को अपने दैनिक जीवन में शामिल करने के उद्देश्य से भारतीयों को प्रोत्साहित करने के लिए फिट इंडिया अभियान कब शुरू किया गया था? तो फिट इंडिया अभियान जो है अगस्त 2019 में स्टार्ट किया गया था। तो फिट इंडिया अभियान कब स्टार्ट हुआ था? तो अगस्त 2019 में स्टार्ट हुआ था। देश की प्राचीन झीलों में से एक है लेंडिया तालाब भारत के किस शहर में है? तो आपका भोपाल में हो जाएगा। लेंडिया तालाब जो कहाँ पे? तो भोपाल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और लास्ट है हमारा कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका सिक्किम हो जाएगा। सबसे कम जनसंख्या घनत्व, सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है हमारा सिक्किम, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये हमारा सेट नंबर 48 कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।